Okay guys, today we are going to start chapter 9 applications of trigonometry. तो applications of trigonometry को स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ टर्म्स का नॉलेज होना ज़रूरी है, ठीक है। फर्स्ट है angle of elevation. Angle of elevation basically क्या है कि जब आप नीचे से अपनी हाइट से ऊपर किसी चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे होंगे, जैसे ये वाली फिगर देखिए आप, ठीक है, इस वाली फिगर में यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे ऑब्जर्वर है, वो ऑब्जर्व क्या कर रहा है, एक टावर या फिर एक मीनार, उसका टॉप को ऑब्जर्व कर रहा है या उसको देख रहा है। तो देखिए इस ऑब्जर्वेशन पॉइंट से इस टॉप पे जो लाइन स्ट्रेट लाइन ज्वाइन करेगी वो लाइन ऑफ साइट कहलाएगी। अब ये जो लाइन ऑफ साइट है जो ग्राउंड से एंगल क्रिएट करेगी या फिर पैरेलल टू ग्राउंड कोई लाइन होगी उससे जो एंगल क्रिएट करेगी, तो देखिए ये वाली जो लाइन है ये तो ग्राउंड पे है, ऑब्जर्वर की कुछ हाइट है, तो एक और लाइन क्रिएट करेंगे अपन जो कि पैरेलल टू ग्राउंड होगी। तो अब जो लाइन ऑफ साइट इस पैरेलल टू ग्राउंड लाइन के साथ जो एंगल क्रिएट करेगी, यानी ये वाला एंगल, ये वाला एंगल एंगल ऑफ एलिवेशन कहलाएगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, एक right angle triangle type form हो जाएगा अपने पास, ठीक है। और राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म हो गया तो अपन trigonometry अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी आपने क्या क्या टर्म्स समझी, line of sight, angle of elevation. अब इसके अलावा एक और टर्म होती है एंगल ऑफ डिप्रेशन। उसके लिए देखिए ये वाला फिगर देखिए उसके लिए, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो ऑब्जर्वर है वो हाइट पे है और वो अपनी हाइट से नीचे किसी चीज़ को ऑब्जर्व कर रहा है, ठीक है। जब आप नीचे से ऊपर कुछ ऑब्जर्व करते हैं तो एंगल ऑफ एलिवेशन फॉर्म होता है, जब आप ऊपर से नीचे कुछ ऑब्जर्व करते हैं तो एंगल ऑफ डिप्रेशन फॉर्म होता है। अब देखिए कैसे, यहाँ पे ऑब्जर्वर है मेरा, ठीक है, ये नीचे इस फुटबॉल को ऑब्जर्व कर रहा है, ठीक है। तो ऑब्जर्वर और ऑब्जेक्ट जिसको वो ऑब्जर्व कर रहा है उसको जो स्ट्रेट लाइन ज्वाइन करेगी उसको अपन लाइन ऑफ साइट कहेंगे। अब देखिए ये मेरी ग्राउंड की लाइन है, ठीक है, इस लाइन के पैरेलल में एक लाइन ड्रॉ करूंगा, ठीक है, जो कि ऑब्जर्वर से पास होगी और इस लाइन के पैरेलल होगी, यानी ये हॉरिजॉन्टल लाइन जो लिखा हुआ है। तो इस हॉरिजॉन्टल लाइन, ये वर्चुअल लाइन है बेसिकली, एक्चुअली में एग्जिस्ट नहीं कर रही, बट अपन वर्चुअली एक लाइन क्रिएट कर रहे हैं या फिर अपन एक लाइन मान रहे हैं जो कि ग्राउंड के पैरेलल है और ऑब्जर्वर के वहाँ से पास हो रही है। तो इस हॉरिजॉन्टल लाइन से जो line of sight angle create करेगी, ये वाला एंगल, ये एंगल ऑफ डिप्रेशन कहलाएगा। अब देखिए इसमें एंगल ऑफ डिप्रेशन में कैसे trigonometry अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये तो कंप्लीट ट्रायंगल नहीं बन रहा। तो देखिए trigonometry कहाँ पे अप्लाई होगी, ये तो लाइन ऑफ साइट है, तो ये एंगल ऑफ डिप्रेशन इस एंगल के इक्वल होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि अल्टरनेट एंगल्स, लाइंस पैरेलल हैं और ये अल्टरनेट एंगल्स हैं, तो दोनों एंगल्स इक्वल होंगे। तो अब मैं ऑब्जर्वर को, अब मैं ऑब्जर्वर से एक परपेंडिकुलर लाइन ग्राउंड पे ड्रॉ करता हूँ। तो देखिए ये मेरा एक कंप्लीट ट्रायंगल बन गया जहाँ पे मेरा 90 डिग्री है, और ये वाला एंगल मुझे पता है कैसे, एंगल ऑफ डिप्रेशन की हेल्प से मैंने ये वाला एंगल निकाल लिया। तो अब मैं इसमें trigonometry अप्लाई करके जो भी क्वेश्चन में पूछा गया है उसका आंसर कर सकता हूँ। तो समझ में आया, horizontal line, line of sight, angle of elevation, angle of depression, ठीक है।
अच्छा, हॉरिजॉन्टल लाइन जो होती है वो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एंगल ऑफ डिप्रेशन वाले केस में ही अपने को ड्रॉ करनी पड़े। अब देखिए एंगल ऑफ एलिवेशन में हॉरिजॉन्टल लाइन है, अपने को इसलिए ड्रॉ करनी पड़ी क्योंकि जो लाइन ऑफ साइट है, ठीक है, वो यहाँ से स्टार्ट हो रही है और वो ग्राउंड को टच नहीं हो रही, तो अपन क्या करेंगे, ग्राउंड से पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है, जिसके साथ वो एंगल ऑफ एलिवेशन बना सके। तो अब देखते हैं कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्या पूछा जाता है, कैसे उसको सॉल्व करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं एग्जाम्पल वन से। देखिए एग्जाम्पल वन में अपने को क्या दिया हुआ है, एक टावर दिया हुआ है। अपना टावर क्या है, टावर ए बी। अब from a point on the ground which is 15 metre away from the foot of the tower, तो बी तो क्या है मेरा फुट ऑफ द टावर, और सी क्या है मेरा observation point which is 15 metre away, यानी मेरी जो बी सी लेंथ हुई वो कितनी हुई, 15। The angle of elevation of the top of the tower is 60 degree, और अपने को एंगल ऑफ एलिवेशन भी दे दिया, angle C is our 60 degree. अब अपने से पूछा गया find the height of the tower, ठीक है। अब देखिए अगर मैं इस एंगल को यूज़ करता हूँ तो ये मेरा परपेंडिकुलर होगा, ठीक है, ये मेरा बेस होगा, ये मेरा हाइपोटेन्यूज होगा। तो मुझे निकालना क्या है, perpendicular, height of the tower which is perpendicular A B. तो देखिए कौन सा रेशियो अप्लाई होगा वो कैसे डिसाइड करते हैं, उसके अंदर अपन वो वैल्यूज़ लेते हैं, एक तो जो मुझे निकालना है और एक जिसकी मुझे वैल्यू मालूम है। तो देखिए यहाँ पे परपेंडिकुलर मुझे निकालना है, बेस की वैल्यू मुझे मालूम है, तो परपेंडिकुलर और बेस किसमें यूज़ होता है, परपेंडिकुलर और बेस एक तो टेन में यूज़ होता है, एक कॉट में यूज़ होता है, ठीक है। तो आप दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो सपोज कीजिए मैं टेन यूज़ करता हूँ, तो मेरा टेन सिक्सटी डिग्री कितना हो जाएगा, tan sixty degree is A B upon B C, ठीक है। अब टेन सिक्सटी डिग्री की अपने को वैल्यू मालूम है कितनी होती है, रूट थ्री होती है। ए बी की अपने को वैल्यू मालूम नहीं है और बी सी की अपने को वैल्यू मालूम है कितनी है, 15 गिवन है अपने को। अब ये इक्वेशन बन गई, ठीक है। अब तो बहुत ईजी है, तो ए बी की क्या वैल्यू आ गई, फिफ्टीन रूट थ्री मीटर। तो ये fifteen root three metre is height of tower, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है, इजी है। चलिए पिक करते हैं example number two. Example number two में अपने को क्या बोल रहा है कि एक इलेक्ट्रीशियन है, उसको इलेक्ट्रिक फॉल्ट रिपेयर करना है एक पोल के ऊपर, ठीक है। तो पोल की हाइट कितनी है, 5 मीटर्स। तो पोल क्या है मेरा, ए डी। ए डी की मुझे कितना दे रखा है, 5 मीटर्स, ठीक है। अब इलेक्ट्रीशियन क्या करती है कि जो पोल के ऊपर जो फॉल्ट है उसको रिपेयर करने के लिए या फिर वहाँ तक पहुँचने के लिए एक सीढ़ी लगाती है, ठीक है, लेडर। तो अपनी लेडर क्या है, बी सी, ठीक है। तो कभी भी आपने अगर ऑब्जर्व किया होगा कि जो सीढ़ी लगती है, जो पोल का टॉप होता है उससे थोड़ी नीचे लगती है, रीज़न ताकि उस सीढ़ी पे जब वो टॉप पे जाए तो उसका जो फेस है वो उस पोल के टॉप तक पहुँच सके। अगर सीढ़ी टॉप तक पहुँच जाएगी और फिर वो इलेक्ट्रीशियन सीढ़ी के टॉप तक जाएगा तो वो तो पोल से भी ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो इसलिए सीढ़ी जहाँ पे भी फॉल्ट होता है उसे थोड़ी सी नीचे लगाई जाती है ताकि आप जब सीढ़ी के टॉप पे पहुँचे तो आप एग्जैक्टली आपका फेस या फिर आपके हैंड्स वहाँ तक पहुँच सके जहाँ पे आपको रिपेयर वर्क करना है, ठीक है। उसने कितना नीचे रखा पोल से, उसने 1.3 मीटर बिलो द टॉप रखा, ठीक है। यानी मेरा जो यहाँ से लेके यहाँ तक है, ठीक है, ए बी, उसकी लेंथ कितनी दे दी मुझे, 1.3। और जो लेडर का इंक्लाइनेशन एंगल है, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि एंगल ऑफ एलिवेशन है, वो कितना दे दिया, 60 डिग्री, यानी एंगल सी मुझे 60 डिग्री दे दिया। तो अब आपसे दो चीज़ें पूछी गई हैं, एक तो लेडर की लेंथ पूछी गई है कि लेडर कितनी लंबी होनी चाहिए, ठीक है, और दूसरा आपसे पूछा गया है कि लेडर का जो बेस है वो पोल की फुट से कितना दूर होगा, यानी डीसी पूछा गया है आपसे। तो देखिए सबसे पहले तो अपने को क्या मालूम है, देखिए अपने को ए बी मालूम है और ए डी मालूम है। अगर मैं ए डी में से ए बी सब्ट्रैक्ट कर दूं, यानी 5 में से मैं 1.3 सब्ट्रैक्ट कर दूं, तो मुझे क्या मिलेगा, 3.7। तो 3.7 क्या है मेरा बी डी, यानी इस ट्रायंगल में जो परपेंडिकुलर है वो है 3.7, वो मैंने निकाल लिया। अब मुझे एक तो ये निकालना है, ठीक है, जो कि है मेरा बेस, और एक ये निकालना है जो कि है मेरा हाइपोटेन्यूज, ठीक है। अब देखिए कौन सा रेशियो पिक करते हैं, ये कैसे डिसाइड करते हैं, ये ऐसे डिसाइड करते हैं कि मुझे क्या निकालना है और क्या मेरे पास है। तो देखिए सपोज कीजिए मुझे बेस निकालना है सबसे पहले, और परपेंडिकुलर मेरे पास है, तो बेस और परपेंडिकुलर का जो रेशियो होता है वो होता है टेन और कॉट। तो पिछली बार अपन ने टेन यूज़ किया था, तो इस बार अपन कॉट यूज़ करके देखते हैं। देखिए कॉट 60 जो होगा मेरा, कॉट 60 मेरा क्या हो जाएगा, बेस अपॉन परपेंडिकुलर, यानी डीसी अपॉन बीडी, ठीक है। अब कॉट 60 की वैल्यू कितनी होती है, कॉट 60 की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट थ्री, तो ये हो गया one upon root three equal to D C. D C की अपने को वैल्यू मालूम नहीं है, बी डी की अपने को वैल्यू मालूम है 3.7। तो अब देखिए ये लेफ्ट हैंड साइड जाएगा तो न्यूमरेटर में शिफ्ट हो जाएगा, तो डी सी क्या हो जाएगा, D C equal to three point seven upon root three. अब इसको आगे सॉल्व करने के लिए अपन क्या कर सकते हैं, इसको रैशनलाइज कर सकते हैं। तो रैशनलाइज करने के लिए क्या करेंगे, ऊपर नीचे रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए root three upon root three तो वन होता है, और किसी को भी वन से मल्टीप्लाई करो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो देखिए ये इससे मल्टीप्लाई होगा, ये इससे मल्टीप्लाई होगा, तो हो जाएगा three point seven root three upon three. इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो आपको अप्रॉक्स वैल्यू मिलेगी टू पॉइंट वन फोर मीटर, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया क्या, B two point one four metre, ठीक है। तो आपने बेस निकाल लिया। अब देखिए अब अपन निकालते हैं हाइपोटेन्यूज। तो अब देखिए परपेंडिकुलर अपने को पता है, हाइपोटेन्यूज अपने को निकालना है। तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज के लिए कौन सा रेशियो होता है, साइन। साइन क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो अपन यूज करेंगे साइन। तो sine sixty equals to B D upon B C. अब देखिए साइन सिक्सटी की कितनी वैल्यू होती है, साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू। तो साइन सिक्सटी की वैल्यू रिप्लेस कर दूंगा मैं, ठीक है, इक्वल्स टू बी डी की वैल्यू मुझे मालूम है थ्री पॉइंट सेवन और बी सी की वैल्यू मुझे निकालनी है। अब देखिए बी सी को लेफ्ट साइड ले जाऊंगा तो हो जाएगा बी सी रूट थ्री और टू को राइट हैंड साइड ले जाऊंगा तो ये हो जाएगा three point seven into two. अब देखिए रूट थ्री को भी राइट हैंड साइड ले जाता हूँ तो मेरा बी सी आ जाएगा three point seven into two upon root three. तो देखिए इसको सॉल्व करेंगे आप तो आपके पास अप्रॉक्स वैल्यू हो जाएगी फोर पॉइंट टू एट मीटर, ठीक है। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर क्वेश्चन में स्पेसिफिकली अंडर रूट की वैल्यू दी हुई है किसी भी अंडर रूट की और वो सॉल्व करते वक्त यूज़ आ रहा है तो आपको उसकी वैल्यू यूज़ करनी है और आंसर प्रॉपर डेसिमल्स में निकालना है। हाँ, अगर रूट की वैल्यू नहीं दे रखी तो आप कंसिडर कर सकते हैं कि आप आंसर रूट में लाके छोड़ दें, ठीक है। तो अगर वैल्यू नहीं दे रखी होती तो अपन इसको यहीं पे छोड़ देते और इसको भी रैशनलाइज करके वहीं पे छोड़ देते। क्लियर है? चलिए पिक करते हैं एग्जाम्पल नंबर थ्री। देखिए एग्जाम्पल नंबर थ्री में अपने को क्या दिया हुआ है कि an observer one point five metre tall. Observer कौन सा है अपने यहाँ पे इस केस में? DC. DC is the observer. यहाँ पे कोई पर्सन खड़ा है, ठीक है। इसकी हाइट कितनी है? वन पॉइंट फाइव। इसके अलावा क्या बोल रहा है, वो जो ऑब्जर्वर है वो चिमनी से कितना दूर है? Twenty eight point five metre away from a chimney. तो अपनी चिमनी क्या है यहाँ पे? ए बी अपनी यहाँ पे चिमनी है, और वो चिमनी से कितना दूर है? ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव मीटर दूर है, यानी मेरा बी सी कितना हो गया? ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव, और इससे मेरा डी ई भी कितना हो जाएगा? ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो ऑब्जर्वर का हेड चिमनी से जितना दूर होगा, ऑब्जर्वर का फुट भी चिमनी से उतना ही दूर होगा, क्योंकि ऑब्जर्वर परपेंडिकुलर खड़ा है और चिमनी भी परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो आप, आप खुद सोच के देखिए, अगर आप किसी वॉल से टेन मीटर अवे हैं, यानी आप अगर वॉल का फुट लेते हैं और अपना फुट का डिस्टेंस मेजर करते हैं तो टेन फीट आता है अगर सपोज कीजिए, तो आप अपने हेड से उस वॉल के ऊपर परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे वो भी टेन फीट ही आएगी, ठीक है। तो इससे डी ई भी मेरा ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो अपने को पूछा है what is the height of chimney. अब एक चीज़ देखिए, अगर मेरा डी सी वन पॉइंट फाइव है तो इससे मेरा ई बी भी वन पॉइंट फाइव हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो मैंने डी हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ की है वो मेरी क्या है? पैरेलल टू ग्राउंड। तो पैरेलल टू ग्राउंड है तो देखिए ये भी नाइन्टी डिग्री है, ये तो नाइन्टी डिग्री है ही ऑलरेडी, और ये भी नाइन्टी डिग्री है, तो ये बचा एक एंगल, ये भी नाइन्टी डिग्री होगा। तो जब सारे एंगल नाइन्टी डिग्री हो गए तो ये रेक्टेंगल हो गया, रेक्टेंगल हो गया तो अपोजिट साइड्स इक्वल, ठीक है। तो मेरा ई बी भी मेरे पास आ गया। अब मुझे हाइट ऑफ चिमनी निकालनी है। हाइट ऑफ चिमनी मेरी है क्या? बेसिकली ए बी है। अब मैं क्या करूँगा, ट्रायंगल ए डी ई में मैं ए ई निकाल लूँगा। ए ई में अगर मैं ई बी ऐड कर दूंगा तो मेरे पास ए बी बन जाएगा, तो मेरी हाइट ऑफ चिमनी आ जाएगी। तो देखिए कैसे करेंगे, ट्रायंगल ए ई डी में मेरे को डी ई मालूम है, ठीक है, कितना है ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव, यानी मुझे बेस मालूम है और मुझे परपेंडिकुलर निकालना है। तो बेस और परपेंडिकुलर के लिए कौन सा रेशियो यूज़ होता है, टेन या कॉट, दोनों कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं टेन यूज़ करता हूँ। तो मैं कहता हूँ कि tan forty five is A E upon D E, ठीक है, ए ई अपॉन डी ई हो गया। तो ए ई की वैल्यू मुझे मालूम नहीं है, टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी होती है, वन, तो ये हो जाएगा ए ई अपॉन डी ई कितना है, ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव। तो देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो ए ई कितना आ जाएगा, ए ई आ जाएगा मेरा ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव, ठीक है, ये मेरी ए ई की वैल्यू हो गई। अब हाइट ऑफ चिमनी निकालनी है, हाइट ऑफ चिमनी क्या है, ए बी, और ए बी को क्या लिख सकता हूँ मैं, ए ई प्लस ई बी, ठीक है। अब मुझे ए ई भी मालूम है और ई बी भी मालूम है, तो दोनों वैल्यूज रिप्लेस कर देता हूँ। ये हो जाएगा twenty eight point five plus one point five, तो दोनों को ऐड करेंगे तो ए बी कितना आ गया, ए बी आ गया मेरा थर्टी, तो थर्टी मीटर मेरा आंसर है। क्लियर है। पिक करते हैं एग्जाम्पल नंबर फोर। अब एग्जाम्पल नंबर फोर में मुझे क्या बोल रहा है कि एक पॉइंट पी है ग्राउंड पे, ठीक है, तो वहाँ से जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है top of a ten metre tall building, तो इस केस में अपनी बिल्डिंग क्या है, वो है ए बी, यानी टेन मीटर टॉल है, यानी ए बी कितनी हो गई, टेन मीटर, और एंगल ऑफ एलिवेशन कितना दे दिया, थर्टी डिग्री, यानी एंगल ए पी बी अपने को थर्टी डिग्री गिवन है। उस बिल्डिंग के ऊपर किसी ने एक फ्लैग होस्ट किया, ठीक है, तो फ्लैग कौन सा है अपने इस केस में, अपना फ्लैग है बी डी। अब जो ऑब्जर्वर है वो फ्लैग के टॉप पे भी देखता है। अब क्योंकि देखिए फ्लैग का टॉप बिल्डिंग के टॉप से ऊपर होगा तो एंगल ऑफ एलिवेशन इंक्रीज होगा, तो इस केस में एंगल ऑफ एलिवेशन क्या हो गया, फोर्टी फाइव, यानी A P D is forty five degree. तो आपको क्या करना है, find the length of the flag staff and the distance of the building from the point P. तो आपको दो चीज़ें निकालनी है। आपको गिवन क्या है, आपको ए बी गिवन है टेन मीटर, ठीक है। आपको एक तो हाइट ऑफ फ्लैग निकालनी है, ठीक है, यानी आपको ये रेड वाला पोर्शन निकालना है, और इसके अलावा आपको पी ए निकालना है, यानी जो ऑब्जर्वर है और जो बिल्डिंग है उसके बीच का डिस्टेंस निकालना है। तो देखिए सबसे पहले अभी तक जो भी अपन ने क्वेश्चन किए वहाँ पे एक ही ट्रायंगल हुआ करता था, इस वाले क्वेश्चन में दो ट्रायंगल्स हैं। तो कभी भी ये ध्यान रखना कि जब भी आपके पास दो ट्रायंगल होंगे, दो ट्रायंगल मीन्स दो राइट एंगल ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ मैं स्पेसिफिकली, क्योंकि trigonometry में राइट एंगल ट्रायंगल ही यूज होगा trigonometry अप्लाई करने के लिए। तो यहाँ पे दो राइट एंगल ट्रायंगल कौन से हैं मैं लिख देता हूँ। तो जब भी दो ट्रायंगल इन्वॉल्व हो गए तो उनके बीच में एक कॉमन साइड होगी ही होगी जो कि आपको हेल्प करेगी उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। देखिए कैसे, यहाँ पे कॉमन साइड वो क्या है, पी ए, तो पी ए दोनों में कॉमन है, तो ये पी ए अपने को हेल्प करेगी इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। कैसे, देखिए मैं ट्रायंगल पी ए बी को यूज़ करूंगा और पी ए की लेंथ निकालूंगा। कैसे निकालूंगा देखिए, इस ट्रायंगल में मुझे ए बी ऑलरेडी गिवन है, 10 है, जो कि मेरा परपेंडिकुलर है, और पी ए जो है, जो मेरा दोनों ट्रायंगल में कॉमन है, वो क्या है, मेरा बेस है। तो देखिए परपेंडिकुलर और बेस के लिए मैं क्या यूज़ करता हूँ, 10 यूज़ करता हूँ। और पी ए बी में एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है, 30 डिग्री, यानी टेन थर्टी डिग्री। तो टेन थर्टी डिग्री हो जाएगा ए बी अपॉन पी ए। तो देखिए टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, वन अपॉन रूट थ्री। तो one upon root three equals to A B की वैल्यू रिप्लेस कर देते हैं 10 और अपॉन पी ए। तो ये हो गया one upon root three equals to ten upon P A. A B की अपन ने वैल्यू रिप्लेस कर दी। अब इसको सॉल्व करेंगे तो पी ए कितना आ जाएगा मेरा, पी ए आ जाएगा टेन रूट थ्री। तो इससे मैंने क्या है, पी ए निकाल लिया। अब इस वाले ट्रायंगल में मैं क्या करूँगा, इस पी ए को यूज़ करूँगा। कैसे, इस वाले ट्रायंगल में मुझे किसी भी साइड की प्रॉपर वैल्यू नहीं मालूम थी, बट पिछले वाले ट्रायंगल की हेल्प से मैंने पी ए निकाल लिया। ठीक है, समझ में आ रहा है। तो अब इस ट्रायंगल में मुझे एक वैल्यू मालूम है, मतलब अब इसकी हेल्प से मैं कोई भी दूसरी वैल्यू निकाल सकता हूँ। तो अब देखिए मैं क्या करता हूँ, मैं ए डी निकालता हूँ। ए डी क्या है मेरा यहाँ पे, वो है परपेंडिकुलर। ठीक है, ये क्या है मेरा, ये है मेरा बेस। तो देखिए अगेन परपेंडिकुलर और बेस के लिए क्या यूज होगा, 10। तो यहाँ पे एंगल कितना होगा, 45, क्योंकि एंगल ए पी डी कितना है, 45 डिग्री। तो ये हो गया tan forty five equals to A D upon P A. अब देखिए टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है 1, तो ये हो जाएगा ए डी। ए डी की वैल्यू अपने को मालूम नहीं है, बट पी ए की वैल्यू अपने को मालूम है, तो पी ए की वैल्यू रिप्लेस कर देंगे। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ए डी कितना आएगा, ए डी आएगा टेन रूट थ्री। ठीक है, अब देखिए मैंने ए डी की वैल्यू निकाल ली यहाँ से लेके यहाँ तक, कितना है, टेन रूट थ्री। मुझे क्या क्या पूछा है, मुझे एक तो बी डी पूछा है। तो अब एक चीज़ देखिए, मैं ए डी में से ए बी अगर सब्ट्रैक्ट कर दूं, ए डी में से अगर मैं ए बी सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मेरे पास बी डी आ जाएगा, which is my height of flag. तो देखिए A D minus A B equals to B D. तो ए डी कितना है मेरा, ten root three minus A B, A B कितना है ten equals to B D. तो देखिए 10 कॉमन आएगा, तो देखिए ten root three minus one equals to B D. ये मेरा आंसर। एक पार्ट का आंसर तो अपन ने कर दिया। इसको अगर आप रूट थ्री की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है, yes root three equal to one point seven three two, तो आपको क्या करना है, रूट थ्री की वैल्यू आप रिप्लेस करेंगे और इसको कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, तो मैं डायरेक्ट आपके लिए लिख देता हूँ, ये होगा अप्रॉक्स seven point three two metre. ठीक है, बट आपको एग्जाम में पूरी प्रॉपर कैलकुलेशन करनी है। ठीक है, अब अपन से एक चीज़ और पूछी है, अपन से पी ए भी पूछा है, बट पी ए तो अपन ऑलरेडी निकाल चुके हैं। ठीक है, यहाँ पे भी अगर आप रूट थ्री की वैल्यू रिप्लेस करेंगे तो ये हो जाएगा seventeen point three two metre approx. ठीक है, तो दो चीज़ पूछी थी, फर्स्ट ये, सेकंड ये, दोनों अपन ने निकाल दिए। ओके, पिक करते हैं एग्जाम्पल नंबर फाइव। तो देखिए टावर ए बी अपने को गिवन है और सपोज कीजिए यहाँ पे सन है, तो जो सन की लाइट है वो इस टावर से जो एंगल क्रिएट करेगी ग्राउंड के साथ वो कर रही है थर्टी डिग्री क्रिएट, ठीक है, यानी ये थर्टी डिग्री है, ठीक है, और इसकी ये शेडो क्या हो गई, बी डी, इसकी शेडो की लेंथ हो गई। अब सूरज क्या धीरे धीरे ऊपर चढ़ गया, यहाँ पे चलते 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 सूरज यहाँ पे आ गया, ठीक है, दोपहर हो गई। अब आपको भी मालूम है कि दोपहर को शेडो थोड़ी छोटी होती है compare to morning and evening. तो देखिए अब जो सन की लाइट जो शेडो क्रिएट करेगी तो वो एंगल कौन सा क्रिएट करेगी ग्राउंड के साथ, वो ग्राउंड के साथ क्रिएट करेगी सिक्सटी डिग्री। तो देखिए, तो देखिए शेडो भी छोटी क्रिएट हुई, इस वाले केस में शेडो क्या होगी, बी सी, ठीक है। तो अपने को बोल रहा है कि जो मॉर्निंग में शेडो क्रिएट हो रही थी और जो आफ्टरनून में शेडो क्रिएट हो रही है, उन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है शेडो की लेंथ के बीच में, देखिए मॉर्निंग में बी डी क्रिएट हो रही थी, आफ्टरनून में बी सी क्रिएट हो रही थी, तो इन दोनों की जो शेडो का लेंथ का डिफरेंस है तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो कितना आएगा फोर्टी। तो देखिए B D minus B C actually में है क्या, डी सी है, तो मेरे को यहाँ पे डी सी की लेंथ दे रखी है which is forty metres. Clear है ये चीज़? अच्छा एक चीज़ जो मैं मॉर्निंग और आफ्टरनून बोल रहा हूँ वो इवनिंग और आफ्टरनून भी हो सकता है, क्योंकि क्वेश्चन में अपने को स्पेसिफिकली मेंशन नहीं है, मैं तो जस्ट आपको एक्सप्लेन करने के लिए बताया है, ठीक है। तो अपने को हाइट ऑफ टावर पूछी है। तो अगेन पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, जब भी मेरे पास दो ट्रायंगल्स यूज होंगे तो देखिए यहाँ पे कौन से दो ट्रायंगल्स हैं, triangle A B C and triangle A B D. तो उन दोनों ट्रायंगल में कुछ ना कुछ कॉमन ज़रूर होगा, कोई ना कोई कॉमन साइड ज़रूर होगी। यहाँ पे क्या है ए बी, यहाँ पे क्या है ए बी, ठीक है। और आगे कुछ अपन क्वेश्चन करेंगे तो वहाँ पे आपको कॉमन नहीं दिखेगा बट इक्वल होगी। कॉमन होने का मतलब क्या है, ए बी अगर दोनों में कॉमन है that means ये दोनों साइड दोनों ट्रायंगल में इक्वल है। तो आगे कोई क्वेश्चन ऐसे भी आएंगे जहाँ पे वो कॉमन नहीं होगी, अटैच नहीं होगी बट इक्वल होंगी, तो that is equivalent to common, ठीक है। तो देखिए कैसे यूज करेंगे अपन, सबसे पहले अपन क्या करते हैं, इसको x मान लेते हैं, यानी अपन ने इसको x मान लिया, और इसको क्या मान लेते हैं अपन, जो अपने को हाइट निकालनी है उसको h मान लेते हैं, ठीक है, यानी ए बी को अपन ने h मान लिया। तो Trigonometry अप्लाई करते हैं, तो देखिए सबसे पहले ए बी सी में अप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, tan sixty equals to h by x. तो टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री, तो root three equals to h by x. तो देखिए इससे मैं क्या लिख सकता हूँ, x equal to h upon root three, ठीक है। तो ये मेरी एक इक्वेशन हो गई, इसको इक्वेशन वन बोल देता हूँ। अब देखिए मैं ट्रायंगल ए बी डी में आता हूँ, ए बी डी में भी मैं वही करता हूँ, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ पहले तो। टेन thirty equals to h upon x plus forty. X plus forty क्यों? क्योंकि यहाँ पे बेस यहाँ से लेके यहाँ तक है, ये वाला पोर्शन एक्स है, ये फोर्टी है, तो टोटल बेस कितना हो गया x plus forty which is B D. अब देखिए इसको आगे सॉल्व करते हैं, टेन थर्टी की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट थ्री, तो ये हो जाएगा h upon x plus forty. अब देखिए इसको लेफ्ट हैंड साइड ले जाएंगे और इसको उधर ले जाएंगे, तो ये हो जाएगा x plus forty equals to, अब देखिए एक्स की वैल्यू क्या करता हूँ मैं यहाँ से रिप्लेस कर देता हूँ, ठीक है। एक्स की वैल्यू जब रिप्लेस करूँगा तो ये हो जाएगा h upon root three plus forty equals to h root three. अब क्या करता हूँ, जो वेरिएबल पार्ट है उसको एक तरफ ले जाता हूँ, तो इसको अगर मैं राइट हैंड साइड ले जाऊँगा तो ये हो जाएगा, इधर कर देता हूँ मैं, तो ये हो जाएगा h root three minus h upon root three equals to forty. तो अब देखिए एच कॉमन ले लेता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा root three minus one upon root three h equals to forty. तो अब देखिए रूट थ्री अपॉन वन लिख सकते हैं, एलसीएम लेंगे, एलसीएम कितना आएगा रूट थ्री, तो देखिए root three into root three three, और यहाँ पे three minus one, h equals to forty. तो देखिए थ्री माइनस वन यानी two, two upon root three h equals to forty. तो देखिए आप इसको जब सॉल्व करेंगे रूट थ्री ऊपर जाएगा, फोर्टी से मल्टीप्लाई होगा, टू यहाँ पे नीचे जाके फोर्टी को डिवाइड करेगा, तो एच क्या आ जाएगा इससे, h will be twenty root three. ठीक है, ये आपका आंसर। यूनिट लगाना मत भूलिएगा, twenty root three metre. Okay, करते हैं एग्जाम्पल नंबर सिक्स। देखिए एग्जाम्पल सिक्स में क्या बोल रहा है, the angle of depression of the top and bottom of a eight metre tall building. ठीक है, अपनी एट मीटर टॉल बिल्डिंग यहाँ पे कौन सी है, ए बी। ठीक है, तो वो कितनी हो गई eight metre. From the top of multi storey building are thirty and forty five degree. Angle of depression यहाँ पे बोल रहा है बेसिकली। तो देखिए एंगल ऑफ डिप्रेशन किससे बनेगा, एक virtual line which is parallel to ground. तो ग्राउंड क्या है अपना ए सी, और वो वर्चुअल पैरेलल लाइन क्या है पी क्यू। तो पी क्यू से एंगल ऑफ डिप्रेशन बनेगा on the line of sight. Line of sight क्या है, रेड कलर से जो ड्रॉ की गई है P A and P B. तो देखिए जब पी पॉइंट से एक बहुत बड़ी टॉल मल्टी स्टोरी बिल्डिंग से आप एक छोटी बिल्डिंग को देख रहे होते हैं तो आप उसके टॉप को भी देख सकते हैं, आप उसके फुट को भी देख सकते हैं। तो जब आप उसके टॉप को देख रहे हैं यानी P B line of sight रहेगी, तो एंगल ऑफ डिप्रेशन कितना होगा थर्टी डिग्री। अब एक चीज़ देखिए, जो पी क्यू है वो ए सी के भी पैरेलल है और बी डी के भी पैरेलल है। Q P B thirty degree है, तो ये वाला भी मेरा थर्टी डिग्री हो जाएगा, क्यों, अल्टरनेट एंगल से। अब जो पी ए है लाइन ऑफ साइट वो किस पे है, top of the multi storey building से फुट ऑफ द बिल्डिंग पे। तो एंगल ऑफ डिप्रेशन वहाँ पे कितना है फोर्टी फाइव, यानी क्यू पी ए फोर्टी फाइव है, तो यहाँ पे ये वाला एंगल कितना हो जाएगा आपका फोर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा। समझ में आया? तो आपको एक तो height of multi storey building find करनी है, यानी आपको पी सी फाइंड करना है, ठीक है, और इसके अलावा आपको ए सी भी फाइंड करना है, यानी डिस्टेंस बिटवीन टू बिल्डिंग्स। ठीक है, तो करते हैं इसको। दो ट्रायंगल्स है PBD and PAC। मैंने आपको बताया था जहाँ पे भी दो ट्रायंगल्स होंगे कुछ ना कुछ कॉमन होगा जो कि आपको हेल्प करेगा उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। यहाँ पे कोई साइड कॉमन नहीं है बट साइड इक्वल ज़रूर है, ठीक है। तो अगर इक्वल है तो वो ऑलमोस्ट कॉमन होने के बराबर ही है, क्योंकि कॉमन होना मतलब अपने लिए क्या यूजफुल था उस इंफॉर्मेशन में। कॉमन होने के लिए अपने पास यही इंफॉर्मेशन यूजफुल थी कि ये जो पोर्शन है इसकी अपने को दोनों ट्रायंगल में वैल्यू मालूम है। तो यहाँ पे वो जो कॉमन पोर्शन कौन सा एक्ट करेगा, BD and AC, ठीक है। क्यों? क्योंकि BD और AC इक्वल है। तो या तो अपन को BD मालूम हो या अपने को AC मालूम हो, दोनों केस में अपने लिए यूजफुल है इन्फॉर्मेशन, क्योंकि अपन दोनों जगह यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए अपने को ये जो दिया हुआ है ये 8 मीटर दिया हुआ है, तो ये 8 मीटर है तो ये भी 8 मीटर हो जाएगा, यानी को भी 8 मीटर लिख सकता हूँ मैं, DC को भी, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये पूरा एक रेक्टेंगल फॉर्म हो रहा है। अब देखते हैं, अप्लाई करते हैं trigonometry, ठीक है। तो सबसे पहले PBD में क्या अप्लाई करेंगे, टेन थर्टी डिग्री। तो टेन थर्टी डिग्री कितना होगा आपका, इनको मैं वेरिएबल से रिप्लेस कर देता हूँ। एक काम करता हूँ, इस PD को मैं x मान लेता हूँ, ठीक है, और इसको मैं यहाँ से लेके यहाँ तक y मान लेता हूँ, तो थोड़ा सा इजी हो जाता है। तो देखिए अब AC y है तो BD भी मेरा y होगा, तो ये हो जाएगा x अपॉन y। तो टेन थर्टी की वैल्यू होती है अपनी one upon root three, one upon root three equals to x upon y. तो इससे मैं लिख सकता हूँ y equals to root three x, ठीक है। इसको मैं एक इक्वेशन बना लेता हूँ। अब मैं कौन सा ट्रायंगल पिक करता हूँ, ट्रायंगल PAC। इसमें भी मैं क्या करता हूँ, रेशियो अप्लाई करता हूँ, कौन सा, टेन फोर्टी फाइव। तो टेन फोर्टी फाइव क्या हो जाएगा मेरा, एक्स प्लस एट, क्योंकि मेरी हाइट क्या है PC, और PC क्या है एट प्लस एक्स या फिर x plus eight upon y. अब देखिए टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी है वन, ये हो जाएगा x plus eight upon y. तो देखिए y उधर जाएगा तो ये हो जाएगा y equals to x plus eight. अब मैं इस इक्वेशन से y की वैल्यू रिप्लेस कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा root three x equals to x plus eight. अब देखिए x लेफ्ट हैंड साइड जाएगा तो ये हो जाएगा root three x minus x equals to eight, x common ले लेता हूँ तो ये हो जाएगा root three minus one equals to eight. इसको सॉल्व करूँगा तो ये हो जाएगा x equals to eight upon root three minus one. इसको क्या करता हूँ मैं, रैशनलाइज कर देता हूँ। इसको रैशनलाइज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, रूट थ्री प्लस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो देखिए ये एट इस पूरे से मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा eight root three plus one, और नीचे क्या लगेगा, a minus b a plus b, यानी a square minus b square, a square minus b square यानी रूट थ्री का स्क्वायर विच इज़ थ्री, और माइनस वन का स्क्वायर यानी वन, तो ये क्या हो जाएगा eight root three plus one upon two. अब देखिए इससे कटेगा तो आपका आंसर कितना आ गया, four root three plus one metre, ये आपका x आ गया। तो देखिए x की वैल्यू मैं यहाँ पे अलग से लिख देता हूँ, x equals to four रूट थ्री प्लस वन, ठीक है। और बाकी पोर्शन में एक बार रब कर देता हूँ। अब देखिए अपन से पूछा क्या गया है, अपन से एक तो हाइट ऑफ बिल्डिंग पूछी यानी पीसी पूछा है, तो पीसी क्या है मेरा, पीसी है मेरा एक्स प्लस एट, और एक्स की वैल्यू अभी अभी मैंने निकाली है वो कितनी है, four root three plus one, तो ये हो जाएगा प्लस एट। तो ये आपका आंसर है। या फिर इसको आगे भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए इस पूरी टर्म में और इस टर्म में फोर कॉमन है तो फोर कॉमन ले लेता हूँ, तो इधर क्या बचेगा रूट थ्री प्लस वन, और इधर क्या बचेगा टू, तो ये कितना हो जाएगा four root three plus three metre. तो ये तो आपकी height of multi storey building हो गई। इसके अलावा आपसे क्या पूछा था, distance between these two buildings. अब एक चीज़ देखिए, जब अपन ने पी ए सी के अंदर टेन फोर्टी फाइव अप्लाई किया था तो अपन किस कंक्लूजन पे पहुंचे थे कि x plus eight equals to y, ठीक है, ये इक्वेशन आई थी, यानी जो एक्स प्लस एट है विच इज़ दिस, वही अपना वाई है, तो यही अपनी distance between these two buildings रहेगा। और अगर ऐसे नहीं करना है तो आप एक तरीका और कर सकते हैं, कैसे, ये जो एक्स की वैल्यू है ये इस इक्वेशन में रिप्लेस कर दीजिए, तो वाई आपका क्या हो जाएगा रूट थ्री, एक्स की वैल्यू क्या है four root three plus one, तो देखिए अभी इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये कितना हो जाएगा four root three into root three plus one. तो देखिए अब इस रूट थ्री को अंदर ले जाते हैं, बाकी पोर्शन को बाहर रख देते हैं, तो ये रूट थ्री इससे मल्टीप्लाई होगा और इससे मल्टीप्लाई होगा, तो ये कितना हो जाएगा फोर, ब्रैकेट में root three into root three three और root three into one root three, ठीक है। तो आप इन दोनों को अगर ऑब्जर्व करेंगे तो दोनों सेम है, ठीक है। वहाँ पे रूट थ्री प्लस थ्री पहले लिखा हुआ है, यहाँ पे थ्री प्लस रूट थ्री लिखा हुआ है, ठीक है। तो वैसे भी वही आंसर आएगा। तो आप दोनों तरीके में से जो आपको ठीक लगे वो कर सकते हैं। आइए पिक करते हैं एग्जाम्पल नंबर सेवन। देखिए इस केस में जो ए बी है वो एक अपनी रिवर को रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। तो उस रिवर के ऊपर एक ब्रिज है, उस ब्रिज पे एक पॉइंट पी पे एक आदमी खड़ा होकर ऑब्जर्व करता है, किसको, दोनों बैंक्स को रिवर के, यानी एक बैंक ए है एक बैंक बी है। तो जब वो ऑब्जर्व करता है तो एंगल ऑफ जो डिप्रेशन फॉर्म होता है, एक तरफ तो थर्टी डिग्री फॉर्म होता है, तो इसको मैं बोल देता हूँ ये मेरा थर्टी डिग्री है, और एक तरफ फोर्टी फाइव डिग्री फॉर्म होता है, ठीक है, क्योंकि वो सेंटर में नहीं खड़ा तो दोनों बैंक्स को वो अलग अलग एंगल ऑफ डिप्रेशन से ऑब्जर्व करता है। तो जो ब्रिज की हाइट है उस रिवर से कितना ऊपर है वो ब्रिज, थ्री मीटर्स ऊपर है, यानी मेरा पीडी कितना दे रखा है वो मेरा थ्री मीटर्स दे रखा है। अपने को क्या करना है, विड्थ ऑफ रिवर फाइंड करनी है, यानी अपने को ए बी फाइंड करना है। तो अब एक चीज़ देखिए, ये एंगल ऑफ डिप्रेशन थर्टी डिग्री है तो ये वाला भी थर्टी डिग्री होगा क्योंकि अल्टरनेट एंगल्स हैं, क्योंकि जो ग्रीन वाली लाइन है वो पैरेलल टू ग्राउंड है, और इसी तरह से ये वाला फोर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कौन से दो ट्रायंगल्स बन रहे हैं, एक ट्रायंगल तो मेरा बन रहा है पी ए डी और एक ट्रायंगल बन रहा है मेरा पी बी डी। तो दोनों में क्या कॉमन है, दोनों में पी डी कॉमन है मेरा, ठीक है। अब देखिए लेंथ को एज ए वेरिएबल ले लेते हैं, थोड़ा सा इजी हो जाता है। यहाँ से यहाँ तक मैं एक्स मान लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ से लेके यहाँ तक मैं वाई मान लेता हूँ, ठीक है। और ये पी डी तो मेरा थ्री है ही, तो इसमें trigonometry जब मैं अप्लाई करूँगा तो मेरा टेन थर्टी कितना हो जाएगा, P D upon A D, ठीक है। तो पी डी कितना है मेरा, थ्री है, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, अपॉन ए डी, ए डी क्या है मैंने एक्स माना है, तो टेन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, वन अपॉन रूट थ्री, तो one upon root three equals to three by x, तो इससे एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x equal to three root three, ठीक है, ये एक्स की वैल्यू आ गई। अब इसमें trigonometry अप्लाई करेंगे तो हो जाएगा tan forty five equals to P D upon B D, तो पी डी मेरा थ्री है ही और बी डी मैंने क्या माना है, वाई माना है। अब टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है वन, तो हो जाएगा थ्री अपॉन वाई, तो देखिए वाई क्या हो जाएगा इससे, वाई हो जाएगा थ्री। देखिए अब मुझे एक्स भी मालूम है, मुझे वाई भी मालूम है, तो अगर एक्स और वाई को मैं ऐड कर दूं तो मेरे पास विड्थ ऑफ रिवर आ जाएगी विच इज़ ए बी, यानी x plus y equals to A B जो मुझे निकालना था, यानी three root three plus three, तो ये थ्री कॉमन आ जाएगा, तो ये हो जाएगा three root three plus one metre, ये आपका आंसर। अब यहाँ पे क्योंकि देखिए क्वेश्चन में रूट थ्री की स्पेसिफिकली वैल्यू नहीं दे रखी, तो मैं आंसर को यहीं पे छोड़ सकता हूँ, उसमें कोई इशू नहीं है। तो नेक्स्ट video में अपन स्टार्ट करेंगे exercise 9.1।
Ramayoh Mentoring, make a difference. Nearby students can contact us for group and individual mentoring sessions. Our location is mentioned in video description. Others can contact us for online classes, online doubt clearing sessions, and for other online videos which are not publicly available on YouTube. Thank you.